12 जून 2023 को ईरान के राष्ट्रपति इब्राहिम राइसी Venezuela के दौरे पर गए थे। Venezuela के साथ साथ उन्होंने क्यूबा और निकारागुआ का भी दौरा किया था और उस वक्त राइसी का ये दौरा अमेरिका के लिए एक बड़ी चेतावनी माना गया था, क्योंकि Venezuela, क्यूबा और निकारागुआ इन तीनों ही देशों को अमेरिका का धुर विरोधी माना जाता है और लैटिन अमेरिका में ये तीनों ही देश अमेरिका के विरोध का झंडा बुलंद किए हुए हैं। और उस वक्त ऐसा माना गया था कि ईरान इन तीनों ही देशों को अपने घातक ड्रोन्स और मिसाइलें दे सकता है। लेकिन अमेरिका ने राइसी के इस दौरे को काफी हल्के में लिया था, लेकिन अब इसका परिणाम सामने आ गया है। दरअसल ईरान की नासिर एंटीशिप मिसाइल का एक वेरिएंट CM-90 Missile अब Venezuela पहुंच चुकी है और अब और Venezuela ने डंके की चोट पर अमेरिका के सामने इन मिसाइलों की नुमाइश की है और अब इन मिसाइलों को Agustin Armario नौसैनिक अड्डे पर तैनात किया गया है, जो Puerto Cabello में है। दरअसल 16 अप्रैल 2024 को Venezuela की बोलिवियन नौसेना की वर्षगांठ के समारोह में Venezuela के रक्षा मंत्री व्लादिमीर पेद्रिनो लोपेज ने CM-90 Missile का अनावरण किया था और इन मिसाइलों को पेकाप मिसाइल बोट में लगाया जाएगा, जिन्हें पिछले साल Venezuela ने ईरान से लिया था। ईरान में इस मिसाइल बोट का नाम जुल्फागर वेसल है, जो anti ship missile launchers torpedo tube से लैस है और इसके बाद के मॉडल्स में तो रिमोट हथियार भी लगे हैं, जो Venezuela की नौसेना को और ताकतवर बना सकते हैं। आपको बता दें कि CM-90 Missile को साल 2022 में ईरान ने डिमडेक्स शो में दिखाया था। इसकी लंबाई 6.1 मीटर और ये 280 एमएम डायमीटर चौड़ी है। इसका वजन 350 किलोग्राम है। इसमें टर्बोजेट इंजन और एक्टिव रेडार गाइडेंस सिस्टम लगा हुआ है। इसकी रेंज 90 किलोमीटर तक है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो ईरान ने नासिर मिसाइल की घोषणा साल 2017 में की थी और तब से ही वो ईरानी नौसेना का हिस्सा है। बताया जाता है कि पहले इस मिसाइल में सॉलिड प्रोपेलेंट मोटर लगी हुई थी, जिसे टर्बोजेट इंजन से रिप्लेस कर दिया गया था ताकि इस मिसाइल का हमला और ज्यादा घातक हो सके। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि अमेरिका को Venezuela की इस मिसाइल से कितना खतरा हो सकता है। तो आपको बता दें कि ईरान की मिसाइलों का मिडिल ईस्ट से निकलकर अमेरिका की चौखट तक पहुंचना बाइडन के लिए बहुत बड़ा झटका है। हालांकि बाइडन ने Venezuela के ऑयल पर कई प्रतिबंध लगाए हुए हैं और इसी वजह से Venezuela लगातार अमेरिका के धुर विरोधी ईरान से करीबियां बढ़ा रहा है। और साल 2022 में Venezuela के राष्ट्रपति निकोलस मैदुरो ने तेहरान का दौरा भी किया था। उस वक्त दोनों देशों ने अगले 20 सालों के लिए सहयोग के एक ढांचे को स्वीकार किया था।